हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा 1400 पदों पर निकाली गई नई वीडियो की भर्ती फंस सकती है। जी हाँ, चौदह सौ अड़सठ पदों पर हाल ही में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने ग्राम पंचायत अधिकारी की जो है भर्ती जारी की थी, जो पीईटी 2023 के माध्यम से पहले विज्ञापन था। फंस सकती है या नहीं भर्ती, क्योंकि इसमें जो है ओबीसी के पद जो हैं सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के मुकाबले नहीं दर्शाए गए हैं। केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने लिखा पत्र। यहाँ पे देखिए, अनुप्रिया ने ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती के आरक्षण पर उठाए सवाल। सीएम को पत्र लिखकर ओबीसी आरक्षित पदों की संशोधित सूची जारी करने की मांग की है। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरी खबर, क्या कहा इन्होंने और आने वाले समय में आपकी भर्ती पर क्या कुछ असर पड़ सकता है, देखते हैं। अगर आप चाहें पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या कहा है अनुप्रिया पटेल ने जी ने। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से जारी ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के विज्ञापन को लेकर विवाद छिड़ गया है। अपना दल एस की राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने इसमें ओबीसी आरक्षण को लेकर सवाल उठाया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी इस भर्ती में ओबीसी आरक्षण पर सवाल उठा चुके हैं। अनुप्रिया ने मुख्यमंत्री योगी को पत्र लिखकर मांग की कि ग्राम पंचायत अधिकारी मुख्य परीक्षा के लिए संबंधित विभाग की ओर से भेजे गए अधियाचन की जांच कराकर ओबीसी के लिए आरक्षित पदों की फिर से संशोधित सूची जारी कराई जाए। हम पर आपको बता दें कि 2018 या 19 में जो है पहले जो है राजस्व लेख चकबंदी लेखपाल की एक भर्ती आई थी यूपी ट्रिपल एस सी से ही, उसमें भी इसी प्रकार का मुद्दा था, तो जिसको कि अनुप्रिया पटेल जी ने उठाया था और फिर बाद में वो भर्ती कैंसिल हो गई, जिसके बाद से आज तक उसका विज्ञापन जारी नहीं हुआ। तो ठीक उसी प्रकार से इसमें भी मुद्दे लग रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि गौरतलब है कि आयोग की ओर से जारी विज्ञापन में ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ अड़सठ पदों में से आठ सौ उनचास अनारक्षित, तीन सौ छप्पन अनुसूचित जाति, सात अनुसूचित जनजाति, एक सौ उनतालीस ओबीसी व एक सौ सत्रह ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षित किए गए हैं। अनुप्रिया ने पत्र में कहा है कि एनडीए सरकार ने ओबीसी अभ्यर्थियों के हितों को ध्यान में रखकर प्रतियोगी परीक्षाओं व प्रवेश परीक्षाओं में पहली बार इस वर्ग को आरक्षण देने का निर्णय लिया था। वर्तमान में कई विभागों में विभागीय संवर्ग में ओबीसी के अनुमन्य आरक्षित पदों से अधिक कर्मचारी होना बताया जा रहा है। सामान्य स्थिति में यह संभव नहीं है नहीं है। यह भी जानकारी मिली है कि जब काडर में खाली पदों की समीक्षा की जाती है तो जिनका चयन अनारक्षित पदों पर मेरिट के आधार पर होता है तो उनकी गणना ओबीसी के पदों पर करने से ज़्यादा विसंगति पैदा हो रही है। कुछ समय पहले चकबंदी लेखपाल के विज्ञापन में ओबीसी के लिए कोई पद न होने की चर्चा का विषय रहा है। देखिए, हमने पहले ही आपको बताया, इसमें आगे उल्लेख भी किया गया है कि चकबंदी लेखपाल के विज्ञापन में ओबीसी वर्ग के लिए पदों का न होना चर्चा का विषय रहा। स्पष्ट निर्देश के बाद भी अधिकारियों की लापरवाही के कारण एनडीए सरकार पर विरोधी चिन्ह लगाने का अवसर पाते हैं। तो ये कुल मिला के इनका कहा इनका कहना है, इन्होंने जो अपने पत्र में लिखा है। इस अब ये देखिए क्या कह रहे हैं, इस विभाग के अध्यक्ष पंचायती राज के जो है निदेशक हैं। इस तरह के विज्ञापन में पहले विभाग आरक्षण की गणना करता है, बाद में आयोग मिलान करता है। यदि कोई गलती होती है तो आयोग इस पर आपत्ति दर्ज कराता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यदि कोई सवाल खड़ा किया जा रहा है तो क्रॉस चेक करा लेंगे। प्रमोद कुमार उपाध्याय निदेशक पंचायती राज विभाग के कह रहे हैं। उसके बाद अब UPSSSC के अध्यक्ष प्रवीण कुमार जी क्या कहना है। कार्मिक अनुभाग के शासनादेश के अनुसार आयोग को भेजे जाने वाले विज्ञापन में रिक्तियों की गणना व आरक्षण की पूरी जिम्मेदारी संबंधित विभाग की है। मेरी जानकारी में इसमें कोई कमी नहीं है। यूपी उत्तराखंड के काडर विभाजन के कारण कुछ कंफ्यूजन हुआ है। प्रवीण कुमार अध्यक्ष उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। तो कुल मिला के ये कहना है। तो अब ये भर्ती देखिए क्या होता है, इस पर ग्रहण लगता है कि नहीं, या फिर भर्ती में कोई दिक्कत नहीं है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल इस इस भर्ती में फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थियों के मन में संशय जरूर पैदा कर दिया है कि इस भर्ती का भविष्य क्या कहीं चकबंदी लेखपाल की तरह नहीं तो नहीं हो जाएगा। लेकिन ऐसा इसमें प्रतीत नहीं होता है। जैसा भी फैसला होगा जल्दी आपको क्लियर कर दिया जाएगा। फिलहाल ये रही आपके लिए अपडेट। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।